आइए संगत जी, आज के सत्संग की शुरुआत करते हैं और सत्संग शेयर करने के लिए इनवाइट करते हैं मधु गाबा आंटी को। मधु आंटी प्लीज आएं और सत्संग शेयर करें।
गुरु जी को प्रणाम, सारी संगत को प्रणाम। गुरु जी का लख लख शुक्रिया कि गुरु जी ने अपने स्कूल में हमें एडमिशन दिया, हमें अपना अपनाया और बहुत प्यार दिया। उसके लिए गुरु जी का जितना भी शुक्रिया किया जाए मेरे लिए कम है। वो बार बार गुरु जी का शुक्रिया, क्योंकि हर हाल में ये रियलाइज कराते हैं गुरु जी, मैंने तुम्हारा हाथ थामा हुआ है और कभी नहीं छोड़ा। तो उसी के ऊपर ही मैं सत्संग सुनाती हूँ, चाहे गुरुजी समाधि से पहले थे चाहे गुरुजी की समाधि से बाद में थे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। गुरुजी से मतलब ये है कि मतलब गुरुजी से जब मैं जुड़ी तो मुझे किसी ने बताया था गुरुजी शिव का रूप है, उनसे जाके मिलो। मुझे इस चीज में विश्वास नहीं होता था कि आ, भगवान तो हर जगह होता है और गुरु वगैरह इतने बने हुए हैं, क्या सच है क्या झूठ है। मैं गुरुओं के उस पर नहीं जाती थी, लेकिन कुछ ऐसा हुआ, गुरुजी का बुलावा आया है शायद, कि मैं एक दिन एम्पायर स्टेट चली गई, पर मुझे वहां का कुछ सिस्टम नहीं पता था गुरुजी के मंदिर का, आ, कि क्या पैर छूते हैं क्या है। मंदिर सुना था बस, मैं सिर्फ देखने गई थी कि ये एक इंसान अपने आप को भगवान कैसे कह रहे हैं इसको सब। 2006 की बात है, वो देखने गई थी। जब मैंने वहां देखने गई तो मेरे को, मैं वहां का माहौल एम्पायर स्टेट का देख के बड़े हैरान हो गई। सब चुपचाप बैठे हैं, गुरुजी कभी किसी से हाथ दबवा रहे हैं, बूटा सिंह आ रहा है, कभी आंटी से दबवा रहे हैं, ये सब क्या हो रहा है। तो मन में बड़े क्वेश्चन आए, ये भगवान कैसे हो सकते हैं। तो मैं गुरुजी के पास चली गई, तो मैंने पूछा गुरुजी आप कौन हो। तो गुरुजी ने इशारा किया जाने के लिए। तो बड़े सारे मन में एक क्वेश्चन था कि भगवान मिलेंगे तो मैं भगवान से पूछूंगी आप कौन हो, अगर भगवान हो तो ये धरती पे इतने पाप क्यों हो रहे हैं। बहुत सारे क्वेश्चन थे, पर गुरुजी ने किसी चीज का मुझे, मैं दो तीन क्वेश्चन किए, आंसर नहीं दिया और हाथ में इशारा किया और जाने के लिए बोला। मैं उठ के आ गई और उस टाइम वहाँ एक सेवादार सिंगला अंकल थे, उन्होंने मुझे डांटा की लोड़ सी आंटी आंधे पूछन लग गई है कि तू कौन है, इजी अप्रोच है तो अपने आप को क्या समझा हुआ है। तो मैंने कहा अंकल आप मुझे डांट क्यों रहे हो, मैं तो उनसे थोड़ा सा पूछ ही तो रही हूँ, भगवान है तो इतने क्राइम क्यों हो रहे हैं। तो बस इतने में लंगर स्टार्ट हो गया एम्पायर स्टेट में, प्ले वो मैट लग गई और मेरे हस्बैंड भी थे और मेरे बच्चे भी थे, लंगर करने लगे। तो मेरी अंकल से थोड़ी सिंगल अंकल से लड़ाई होगी। मैंने कहा जहाँ पाप होता है हम वहां लंगर नहीं खाते, और उठकर खड़ी हो गई और बहुत रोई, और रोते रोते मैं घर जाने लगी गुड़गांवा। गुड़गांवा घर था। उस दिन मैं इतना रोई इतना रोई, मैं लाइफ में इतना कभी नहीं रोई। शायद guruji का मतलब मेरे गंदगी या मैल या प्यार जो भी था वो निकालना था, तो वो रोना बहुत ही अच्छा हुआ मेरी लाइफ में। तो रोते रोते मैं घर पहुंच गई। जब मैं रोई तो बस यही सोचती रही कि मैंने ठीक किया या गलत किया, आ, आ, मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं, मैं तो यही पूछ रही थी ये भगवान है तो ये सब क्या हो रहा है। तो ऐसे ऐसे करते करते पूरे हस्ब, अपने हस्बैंड से ये बातें करते जा रही थी। तो मेरे हस्बैंड ये कह रहे थे जो तूने किया ठीक किया, क्योंकि हाँ, मतलब बहुत बाबा guru होते हैं ऐसे लूटते हैं और हम उन चक्करों में पड़ जाते हैं, आज के बाद हम नहीं जाएंगे, बस ठीक है, रोने की कोई बात नहीं है। बट फिर भी एक क्वेश्चन आ रहा था कि मेरे इतने सारे लोगों में मेरा किसी ने साथ क्यों नहीं दिया जब मैंने guruji से ये क्वेश्चन किया। आ, बस रोते रोते गुड़गांवा पहुंच गई, सो गई। जब मैं सोई, अभी सोई नहीं थी, बस सो सोच रही थी कि सिंगलंक, उस टाइम मुझे नाम नहीं पता था उन सेवादार का, एक अंकल से भी मेरी इतनी लड़ाई हो गई, ये सब क्या हुआ। तो इतने में मैं मेरे घर में ना पूरे घर में guruji की, मुझे ये भी नहीं पता था कि guruji की खुशबू है, पूरे घर में ना गुलाबों की फ्रेगनेंस आने लग गई। मैं उठी, मैं चारों तरफ देखा ये फ्रेगनेंस कहाँ से आ रही है, ऑल आउट में तो ऐसे कभी फ्रेगनेंस आती नहीं। मैंने फिर अपने हस्बैंड को उठाया, मैंने कहा देखो देखो बड़ी अच्छी ना खुशबू आ रही है, ये भी नहीं मैंने बोला रोज की, मैंने कहा बहुत अच्छी मतलब गुलाब की, पता नहीं किस चीज की, ऐसी लाइफ में मैंने कभी खुशबू देखी नहीं है, बहुत तेज तेज उड़ उड़ के खुशबू आ रही है। तो मेरे हस्बैंड ने बोला कि अब मुझे सोने दे, पहले तू बहुत तंग कर दिया, रोई है और कुछ नहीं है, अब सो जा। तो इतने में मैं देखती हूँ कि guruji, मैंने bademandir कभी नहीं देखा, देखा ही नहीं था, मैं तो एम्पायर स्टेट गई थी। फिर मैंने देखा guruji ने मुझे पूरा जो शिव जी का स्वरूप है वो दिखाया, और ऊपर जो नाग देवता है वो दिखाए, और उसमें कभी guruji बैठ रहे हैं, कभी शिव जी बैठ रहे हैं, ऐसे उन्होंने guruji ने पूरा मेरे को पूरा शिवलिंग दिखाया, पूरा मतलब मंदिर के दर्शन कराए। तो और उनमें से सारा अमृत आ रहा है, और जैसे मैं रो रही थी, बड़ा सर में दर्द हो रहा है, तो वो मुझे शांत कर रहे हैं उस पानी से। तो फिर guruji सामने आ गए, मैंने कहा guruji आप? कहने लगे हाँ। तो उन्होंने ना बोला ये ले, तो मैंने हाथ किया, मैंने कहा ये क्या है? कहते पी के तो देख। मैंने पिया, मैंने कहा आहा guruji ये तो बहुत मीठा है, और दो ना, और दो ना। तो guruji आगे आगे, मैं पीछे पीछे। guruji ने बोला बस देख इसी में ही तू कितनी वो हो जाएगी, बार बार मतलब दीवानी हो जाएगी, कुछ ऐसा वर्ड यूज किया, बस तेरे लिए इतना ही बहुत है। अ, मैं guruji को बार बार कह रही थी guruji मुझे और चाहिए, और चाहिए। guruji फिर उसके बाद चले गए, और फिर मैं थोड़ी सी शांत होके मतलब ठीक हो गया, जैसे मेरा सर बड़ा हैवी हो रहा था, मैं सो गई। सुबह जब मैं उठी उठी तो एकदम से पहले हम हमारे घर में जैसे माता की, वैष्णो माता की माता की फोटो होती थी, हनुमान की होती थी, तो आरती करते थे ओम जय जगदीश हरे। उस दिन मुझे पता नहीं भगवान से क्या हुआ, मैं सुबह उठ के हंसने लग गई, खुश रहने लग गई और ये बोलने लगी तुमसे मिलकर ना जाने क्यों और भी कुछ याद आता है। तो मैंने कही मैं भगवान से, मैं तो आरती करती थी, ये मुझे भगवान क्या हो गया, मैं गाने क्यों गाने लग गई हूँ। तो बस एक गाना गाने लगी, एक घर में खुशबू आती थी पर मुझे ये नहीं पता था कि guruji की आती है। तो डेली ऐसे कभी मैं किसके घर अगरबत्ती लेने चली जाती थी, कभी किससे पूछती थी ये खुशबू कहाँ से आ रही है, खुशबू कहाँ से आ रही है। एक दिन मुझे मेरे साथ में घर था, उन्होंने बोला हे भगवान तुम रोज आ जाती हो, मेरे घर से पूरे अगरबत्ती का पैकेट ले जाओ, आज संडे हमारे घर कोई नहीं ना आया। तो बस ऐसे ऐसे करते तो करते डेली फ्रेगनेंस आती थी। फिर एक दिन हमारे guruji के पास संगत में एक आंटी जाती थी, वो हमारे घर आई, पुष्करा आंटी। तो उन्होंने बोला मधु ये तो guruji की फ्रेगनेंस है और तुझे guruji के पास जाना चाहिए। तो बस फिर ऐसे उन्होंने मुझे, आंटी ने, पुष्करना अंकल आंटी ने मुझे समझाया कि ये भगवान है और उन्हीं की खुशबू है। और तो मुझे लगा कि इतन, वो मेरे से बड़े भी हैं और समझा रहे हैं, कुछ ना कुछ तो होगा ये जो इतनी अच्छी मुझे आज तक तो खुशबू आई नहीं। फिर ऐसे फिर मैं bademandir में आ, पहले तो एम्पायर स्टेट आती थी, फिर bademandir में आ, आने लगी। फिर bademandir में मैंने देखा यही तो मुझे guruji ने सब दिखाया था, शिवलिंग और गणेश, ये गणेश जी का नहीं था, शिवलिंग और शिव जी का और पौंड और ये ऊपर जो नाग देवता है, यही सब तो दिखाया था। तो जब वहां मैं पहुंची तो उसी दिन guruji ने मास्टर जी भी guruji के साथ जो पढ़ते थे, मास्टर जी भी आए हुए थे मलेरकोटला से। तो उन्होंने मुझे बोला तुम बड़ी लकी हो और हक किया और सत्संग सुनाओ। तो मुझे तो उस टाइम पता ही नहीं था सत्संग क्या होता है। तो bademandir में जो हॉल के आगे जगह है ना बैठने की, तो वहां पे उन्होंने वो भी बैठे, मैं भी बैठी और थोड़ी सी संगत भी बैठी। तो उन्होंने सत्संग सुना, उन्होंने बोला सत्संग सुनाओ। मैंने कहा सत्संग क्या होता है? कहने लगा वही जो रात को guruji तुम्हारे पास आए थे। मैंने, मेरे को तो लग रहा था वो सब ड्रीम था या क्या था, मैंने तो वो चीज किसी को बताई नहीं थी, ऐसे ऐसे रात को मेरे पास guruji आए थे। तो कहते जिस टाइम guruji तुम्हारे पास गए थे ना, तो मेरे साथ रात को आंटी एम्पायर स्टेट में मेरे साथ बैठे थे और बोल रहे थे मैं उसके घर जा रहा हूँ। तो आज तक उसने guruji उसने उन्होंने मतलब और भी एक दो बातें बोली थी जो कि मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे। तो फिर मेरे को तब भी थोड़ा सा इतना विश्वास नहीं हुआ, लेकिन फिर मैंने कहा अच्छा उन्होंने जो मुझे पानी पिलाया था वो कौन से कलर था? तो उन्होंने मास्टर जी ने बोला guruji ने ये भी बोला है कि वो जरूर अभी भी शक कर रही होगी, तो उन्होंने वो भी बताया। फिर मुझे ना थोड़ा विश्वास होने लग गया, भी ये चीज तो मैंने किसी को नहीं बताई, अपने हस्बैंड को भी इतना नहीं बताया। तो बस आने लगे, bademandir आने लगे, जाने लगे, बहुत अच्छा वहां का माहौल, और ऐसा लगता था बड़े खुश रहने लगी।
कि फैमिली में कभी इतना प्यार ही नहीं मिला, मतलब मिला ऐसा नहीं, नहीं मिला, बट वो कुछ अलग ही था। मतलब जैसे एक बहुत दिनों बिछड़े थे माधव, ए जन्म तेरे लेके, ऐसा लगता था। तो बहुत खुशी, हंसी, घर से मंदिर, मंदिर से घर, ऐसा हंसना नाचना गाना, पता ही नहीं चलता था कितनी बारी मंदिर और कितनी बारी घर, ऐसे चलता रहा। एक बारी की फिर ऐसे हुआ तो मम्मा मम्मी मेरे बोलते थे कि मम्मी कि तू किस गुरु के चक्कर में पड़ गई है, बच्चों को पढ़ाना होता है, ये करना होता है, जब देखो चली जाती है। एक दिन मेरी मम्मी ने मुझे बहुत गुस्सा किया कि ऐसे नहीं जाया कर, पता नहीं क्या। मैं मम्मी को हमेशा बोलती थी, मम्मी वो गुरुजी ना, मतलब वो गुरु नहीं है, वो भगवान है, आप भी जाओ तो बहुत अच्छी जगह है। पर मम्मी हमेशा गुस्सा करती थी, नहीं ऐसे नहीं जाना। तो एक दिन ना मूवी आ रही थी कलयुग की रामायण, दूरदर्शन पे उस टाइम आती थी। तो मैंने मम्मी को बोला, मम्मी आप मूवी देखोगे ना तो आपको पता चल जाएगा। उस मूवी में ये था कि हर युग में भगवान आते हैं, तो अपना रूप बदल के मानव जी मतलब इंसान की तरह आते हैं और देखते हैं और अच्छे लोगों की हेल्प करते हैं, चले जाते हैं। तो वो मूवी मुझे थोड़ी सी गुरुजी से रिलेटेड लगी कि इस युग में भी गुरुजी भगवान आए हुए हैं और रूप बदल के घूम रहे हैं और चुपचाप से देख रहे हैं। तो मैंने कहा मम्मी आप मूवी देखोगे तो आपको समझ आ जाएगी कि हर युग में भगवान आते हैं। और मैंने ये कह के और फोन रख दिया। उस टाइम मोबाइल नहीं होते थे, मेरे पास लैंडलाइन था, तो फोन रख दिया। थोड़ी देर में मैं मम्मी का फिर फोन आया और बोलने लगी कि बच्चों ने उठाया, मम्मी पूछा मम्मी कहाँ है, तो मम्मी बच्चों ने बोला मम्मी तो टीवी देख रही है, मूवी देख रही है। तो मम्मी कहती है पता नहीं मेरे मुझे तो लगता है मम्मी ने फोन ही नहीं रखा। तो मेरी मम्मी रोहिणी में और फरीदाबाद, कभी रोहिणी रहती थी कभी फरीदाबाद रहती थी। तो मम्मी, अब मुझे ये याद नहीं है रोहिणी में थी या फरीदाबाद में थी तब। तो मम्मी ने बोला कि मेरे को तो शायद रोहिणी में ही थे, आ, ओ घर में ना पूरे घर में ओम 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 आवाजें गूंज रही थी। तो फिर मम्मी को विश्वास, मैंने कहा बच्चों से पूछा फोन में कौन बोल रहा था, मम्मी ने उन्होंने बोला नानी कोई भी नहीं बोल रहा था, फोन तो नीचे ही रखा हुआ था। तो फिर मेरी मम्मी को विश्वास हो, होने लग गया कि गुरुजी भगवान है, क्योंकि घर में मैं यहाँ हूँ और घर में रोहिणी में कैसे ओम ओम गूंजने लग गई। तो उसके बाद मम्मी बार बार बोलती थी अब तू जाया कर, और मम्मी को भी थोड़ा अच्छा लगने लग गया। फिर मैं गुरुजी के मंदिर रेगुलर आती जाती, तो गुरुजी ने बहुत बहुत नज़ारे दिखाए।
अभी तक भी वो मतलब नज़ारे दिखाते, कभी अमृत अपना दिखाना, कभी guruji ने अपनी खुशबू देनी, और कभी जैसे मतलब ये भी दिखाया कि guruji को हर बात, चाहे मैं घर में हूँ चाहे बाहर हूँ, हर चीज guruji को पता है। कैसे ये दिखाया, एक दिन हम आ, की बात है, हम लोग गुड़गांवा से एम्पायर स्टेट जा रहे थे और आ, हमारी गाड़ी में मेरे अंकल थे, मैं थी और तीन चार संगत की आंटी, तीन आंटियां संगत की थी। तो पहले guruji की सीडी नहीं मिलती थी घर के लिए, तो बातें करते जा रहे थे कि guruji के यहाँ शब्द बहुत सुंदर चलते हैं और हम ना शीशगंज या बंगला सब गुरुद्वारे जाके ना आ, वो सीडी ले आएंगे, वहां ही मिल सकती है बाहर। तो मैंने कहा, एक दिन guruji के हाथ से मुझे मैसेज मिला था, सिंगल अंकल ने बोला था कि guruji कहते हैं तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सब कुछ ही यहीं मिलेगा। तो मैंने कहा मैं अब ना सब मंदिर और मस्जिद जो भी है ना सबको मैं शुक्रिया करती हूँ कि मुझे ऐसे guru मिले। अब मैं किसी मंदिर में नहीं जाऊंगी, बस guruji के पास ही जाऊंगी। guruji कहते हैं एक एक का बन के रहो। तो हर मंदिर का जिसने भी मुझे दिया ऐसे उनकी उनके साथ मैं शुक्रिया अदा करते हुए guruji को मानूंगी। तो मैंने कहा मैं गु, guruji के मंदिर के अलावा मैं कहीं नहीं जाऊंगी। तो क्योंकि एक बारी guruji ने, उसका भी मैं बताऊंगी, गोल्डन टेम्पल जा रही थी तो guruji ने मेरी टिकट कैंसिल करवाई थी कि ए, मतलब एक ही जगह का बन के रहो। फिर हम ये लोग रास्ते में बातें कर रहे थे तो मेरे अंकल और आंटी हंसने लग गई, तो हम सीडी कहाँ से लेंगे, इतने अच्छे अच्छे शब्द चलते हैं, हमारा मन करता है कभी गाड़ी या घर में चलाएं। तो मैंने कहा जो कुछ देंगे हमें guruji देंगे। तो वो बोले कि तुम तो बुढ़ी हो जाओगी, guruji के यहाँ तो सीडी मिलती नहीं है, बुढ़ी हो जाओगी। और तुम, मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं इंतजार कर लूंगी, पर देंगे तो guruji देंगे। उसके बाद हम ये बात मैंने आ, मतलब ये सोचो सिकंदरपुर वगैरह के रास्ते में, मतलब गुड़गांवा से और मंदिर के रास्ते के बीच में की थी। जब मैं guruji के मंदिर गई और उसके बाद जब मैं आज्ञा लेके घर आने लगी, उसी दिन ही उसी दिन ही सिर्फ मुझे और शायद एक अधि को किसी और को दिया और सीडी पता नहीं, मुझे नहीं पता, चप्पल पहन के जैसे आने लगी, सिंगला अंकल मेरे पीछे पीछे बाहर आए और बोले आंटी ये ले सीडी। तो मुझे इतनी वो हुई, मेरे अंकल वगैरह सब देखने लग गए कि ये तो हम तो कह रहे थे कि guruji के यहाँ सीडी नहीं मिलती और ये देखो आज ही और सिर्फ मेरे को ही दी दी, दी सीडी। तो मतलब guruji का ये मेरे को पता चला कि guruji हर चीज देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कुछ भी ऐसा नहीं है कि guruji को पता नहीं है।
तो ऐसे मतलब अच्छा लगने लग गया। और मतलब कुछ भी ऐसा है तो अब तो मतलब अब क्या मतलब मुझे नहीं समझ आता, और मतलब बहुत डर लगता है कि हमसे कोई भी, हे भगवान, कोई भी पाप ना हो, और जो भी हमारे कर्म है ना, बड़े प्यार से अपने हाथ थामते हुए हमें कटवा देना। मुझे समझ नहीं आती कि क्या गलत है क्या सही है। मैं अक्सर guruji से यही बोलती रहती हूँ, guruji आपकी आज्ञा के अनुसार जो कुछ हो लाइफ में आपकी आज्ञा के अनुसार हो, क्योंकि आपकी आज्ञा के बिना मुझे कहीं नहीं बढ़ना। तो एक दिन की मैं और बात बताती हूँ, guruji की हमेशा पहले हम ये कहते थे, जो सिंगला अंकल ने बोला, जो वहाँ सेवादार होते थे, वही ही हमारी आज्ञा है, तो यही बोलते थे। तो उन्होंने बताया था सीधा मंदिर से घर और घर से मंदिर जाना, आंटी रास्ते में कहीं नहीं रुकना, अपनी ब्लेसिंग दे देते हो। तो एक दिन मंडे का दिन था, हम लोग मंदिर जा वहां जा रहे थे, bademandir जा रहे थे गुड़गांव से। तो रास्ते में अमरूद वाला आया, बड़े अच्छे अमरूद थे। तो किसी ने, आंटी ने बोला कि हम ना आते टाइम ना यहाँ से ना हम अमरूद ले लेंगे, बड़े अच्छे हैं, और जाते। तो मेरे मन में आया, मैंने कहा guruji आप तो बोलते हो रास्ते में कहीं नहीं रुकना, तो हम अमरूद अ, लेंगे तो ये तो guruji की आपकी आज्ञा के अ, वो हो जाएगा, अब मैं क्या करूं, guruji सब रुकेंगे तो मैं क्या करूं, इकट्ठे थे हम लोग गाड़ी में। तो कभी-कभी मेरे को ये चीज डांट पड़ती थी या मेरे से सब नाराज हो जाते थे, ये रूल वाइज बड़ी टाइट है। तो मैंने कहा टाइट क्या guruji ने बनाए, दो चार ही तो रूल बनाए हैं कि मोबाइल ऑफ करो, हम्म, और सीधा मंदिर से घर आओ और लंगर प्रसाद पूरे करो, कोई ऐसे कोई हवन पूजा ऐसी तो कोई सिंपल से बताएं तो उसको क्यों नहीं माने। तो हम bademandir गए, तो मैंने guruji के आ, इस टाइम guruji ने समाधि ले ली थी, माथा टेका मैंने guruji के bademandir, और मैंने बोला, मैंने कहा guruji मैं क्या करूं, हूँ रास्ते में मैं रुकना नहीं चाहती, आपने बोला रास्ते में कहीं नहीं रुकना और ये सब अमरूद के लिए कह रहे हैं। तो माथा टेक के जैसे ही मैं कुटिया की तरफ पीछे की तरफ जा रही थी, कुटिया से थोड़ी पहले कुटिया की साइड जा रही थी, एक इतना बड़ा मुझे अमरूद मिला। मैंने अमरूद उठाया, मैंने कहा अरे अमरूद। फिर थोड़ी सी और आगे गई जहाँ guruji का झूला भी लगा रहता है, वहां दो तीन अमरूद मिले। ऐसे ऐसे करते मैंने कहा और अमरूद मिले। फिर ऐसे ऐसे जो guruji के पीछा पीछे कुटिया के साथ में एक पौंड सा बना हुआ है और ऊंचाई होती है, फिर वहां पे तीन चार अमरूद, इतने सारे अमरूद मिले। मैंने कहा अरे। फिर वहां पे एक सेवादार था विशाल, उसका नाम था विशाल। तो मेरे पास इतने सारे अमरूद हो गए, मेरे और आंटियों को मैंने सबको बुला लिया। मैंने कहा आंटी आंटी सब आ जाओ, देखो मंदिर में कितने सारे अमरूद हैं। पहले तो मैंने अपनी झोलियों में अमरूद भरे, फिर इतने सारे हो गए, विशाल को मैंने बोला किचन में से ना पॉलिथीन लेके आ, ये तो बहुत सारे अमरूद हो गए। फिर हमने पूरे पीछे के पौंड के वहाँ सारे गार्डन में अमरूद अमरूद थे, सब आंटियों ने, पांच छह आंटियां थी, अमरूद भरे। फिर हमने देखा वैसे वहां पर एक अमरूद का पेड़ भी था ऊपर, लेकिन आज तक मैंने मंदिर में इतने अमरूद नीचे और इतने मीठे और इतने बड़े बड़े ऐसे नहीं देखे। तो वो guruji ने हमें अमरूद दे दिए, मतलब guruji की हमने आज्ञा मानी तो मतलब guruji ने इतने दे दिए। फिर वो मंडे का दिन था, हम घर भी लेके आए और जो संगत थी सब संगत को अमरूद भी बांटे वहां पर मंदिर में। तो ऐसे guruji ने बहुत बारी ये दिखाया कि अगर तुम मेरी आज्ञा मानते हो तो मैं कितना मतलब ब्लेसिंग तो रुल रही है। मतलब ऐसे ही एक दिन और था कि मैं ना bademandir हम सुबह आ गए थे, मई का इन्हीं दिनों का ही शायद टाइम ही होगा, बहुत गर्मी थी, बहुत गर्मी थी। तो उस दिन मैं सुबह नौ बजे या दस बजे मंदिर आ गई थी। तो तो मंदिर में हम ऐसे काम कर रहे थे कुछ भी, तो मतलब बहुत गर्मी लग रही थी। फिर दोपहर को जब लंगर करने लगे, जैसे सब आंटियां लंगर करने लगी, मैं लंगर करने लगी तो मुझसे खाया नहीं गया, क्योंकि ऐसे मन कर रहा था कुछ पानी पानी लिक्विड लो, तो लिक्विड लें। तो जब लंगर हुआ मैंने थोड़ा सा चख लिया, तो मैंने कहा अब मैं guruji मेरे से तो खाया नहीं जा रहा है, ऐसे मन कर रहा है कि मैं पानी पीऊं पानी पीऊं, लंगर नहीं खा पा रही। तो मैंने कहा guruji मैं लंगर को मना तो नहीं करती, मैं चख लेती हूँ, थोड़ी देर में खा लूंगी बाद में। तो मैंने वो चख लिया, खा लिया, और उसके बाद वो लंगर सबने खा लिया और उठ गए। और उसके बाद लंगर तो आया ही नहीं। जैसे आंटियां सेवा वगैरह करती थी तो दोपहर को एक ही बार ये लंगर आता था और उसके बाद रात को आता था। तो हम आ, हम छह बजे के आसपास फिर हम घर नौ बजे आए थे, शाम को छह बजे घर जाने लगे। मेरे साथ पुष्करना आंटी भी थी। जब हम घर जाने लगे उस टाइम मेट्रो नहीं चलती थी, 2008 या 9 की बात है। तो शाम को मुझे बहुत भूख लगी, सिक्स सिक्स थर्टी। तो मेरा मन किया, सिंगला आंटी वहां पे सेवा करती थी, मैं उनको बोलती हूँ आंटी मुझे भूख लग रही है कुछ दे दो, मैंने दोपहर को तो लंगर नहीं किया, सुबह से आई हूँ। पर मैंने फिर guruji एक बात और भी कहते थे कि मांगा नहीं करो, जो मिल जाए वही, मतलब हमें अगर दस समोसे मिल जाते थे तो दस खा लेते थे, नहीं मिलते थे तो नहीं खाते थे। मैंने कहा guruji कहते थे मत मांगो, और इस टाइम कोई लंगर का टाइम भी नहीं है, चलो कोई बात नहीं हम चले जाते हैं। मैं वहां से मंदिर से सिक्स सिक्स थर्टी निकल गई, निकल गई। और फिर उसके बाद हम वहां पे, अब जहाँ से मेट्रो चलती है वहां एक अग्रवाल स्वीट है, अ, अग्रवाल स्वीट के वहां खड़ी हुई थी, बस की वेट कर रही थी। तो बस की वेट कर रही थी तो मेरे को मन किया कि बहुत भूख लग रही है, सेवन थर्टी हो गई है, सुबह से कुछ नहीं किया, तो मैं यहाँ से ब्रेड पकौड़ा या कुछ जलेबी कुछ भी ले लेती हूँ खाने के लिए और फिर जाऊंगी। तो मैं जैसे ही लेने लगी ना, फिर मुझे guruji का वर्ड याद आ गया कि guruji कहते थे रास्ते में रुकना नहीं है, सीधे घर जाना। तो मैंने लेते लेते ना मैंने नहीं लिया और मैंने कहा नहीं, नहीं लेती। पर मैं, मैं बार बार मन में यही कह रही थी guruji मुझे भूख बहुत लग रही है, लूं या नहीं लूं, और नहीं लिया। इतने में वहां पर बस आती है, वहां पे बस रुकती है एक, और हमें बसों का ज्यादा पता नहीं था। तो मैंने उससे पूछा भैया ये बस इफ्को चौक जाएगी? तो उसने बोला हाँ जाएगी। और हम बस में बैठ गए, मैं और पुष्करना आंटी बस में बैठ गए। बस में बैठे तो सब मेरा मुंह देखने लग गए। मैंने कहा आप लोग क्यों देख रहे हो? तो पता बाद में मुझे बताया उन्होंने बस वालों ने कि वो टी सीरीज वाले की बस थी और वो उन्होंने सबने बस वाले इसलिए रुकी थी, वैसे वो बस वहां रुकती नहीं है, समोसे और वो गुलाब जामुन लेने के लिए। तो उस बस में मुझे फिर उन्होंने सबने समोसे और गुलाब जामुन खिलाए। तो कहने लगे, और फिर उनके बाद उन बस में मैंने जैसे सब सत्संग सुनाया, guruji का मंदिर है ये है, तो कहने लगे शायद guruji ने आ, मतलब आप लोगों के लिए ये बस रोकी है, क्योंकि आज तक हम जितनी बारी कितने सालों से यहाँ से जा रहे हैं आज तक यहाँ बस नहीं रुकी अग्रवाल स्वीट पे। आज पता नहीं क्या हुआ, हम लोगों का मन किया समोसे खाने का और हमने लिए हैं। तो guruji ने कैसे मतलब हमें वो मतलब हमने guru की आज्ञा मानी तो कैसे guruji ने हमें वहां पे समोसे और गुलाब जामुन खिलाए। तो ऐसे guruji ने हमेशा हर जगह में हमेशा प्यार दिया। बहुत कैसे मैं बोल बताऊं, कभी कभी मैं मेरे को ये सब बातें याद आती तो बड़ी हंसी, मतलब बड़ी खुशी से अंदर से महसूस होते हो, महसूस होती है, मतलब कोई हो ना हो मेरे पास, guru रब तो मेरे पास हमेशा ही है। एक बारी की और बात बताती हूँ। एक बारी मेरे बेटे का अ, दयाल सिंह कॉलेज में वो था, एंट्रेंस टेस्ट था, ट्वेल्थ कर ली थी, एंट्रेंस टेस्ट था। तो दयाल सिंह कॉलेज में हम सुबह सुबह एट ओ क्लॉक उसका टेस्ट था, यही मई जून का टाइम था, तब भी बहुत गर्मी थी। हम उस वहां पर गए, एंट्रेंस टेस्ट दे रहे थे, तो हम घर से सिक्स ओ क्लॉक निकले थे कि थोड़ी देर पहले जाएंगे। और सुबह सुबह मैं ना तीन परोंठे बना के ले गई थी। सुबह सुबह तो मुझसे खाना खाया ही नहीं गया, तीन परोंठे बना के ले गई थी कि एक एक हम तीनों खा लेंगे, मेरे हस्बैंड मैं और बेटा। तो हम जब वहाँ कॉलेज में पहुंचने लगे तो मैंने वो परोंठे खोले तो मेरे बेटे ने वो तीनों खा लिए। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, इसने तो इलेवन ओ क्लॉक तक थ्री आवर्स का टेस्ट है, खाने दो और हम कहीं आराम से बैठ के बैठ जाएंगे। तो मुझे वहां नहीं पता था वहां लोधी गार्डन भी है दयाल सिंह कॉलेज के सामने। तो हम मैं ऐसे ना सोच रही थी, मैं और हस्बैंड सोचने लगे बड़ी गर्मी है, हम कहाँ जाके बैठे। तो ऐसे ढूंढते ढूंढते ना पता चला कि ये सामने गार्डन है लोधी गार्डन, वहां जाके बैठते हैं।
तो वहां बैठी तो हमने गाड़ी हमने बाहर पार्क की, तो मेरे मन मैं मैंने जब गाड़ी बाहर बाहर पार्क की तो मैंने ऐसे बोला, मैं ना guruji guruji बहुत करती हूँ, अपने ब्रदर के घर भी जाती हूँ, guruji guruji करती हूँ, और कल मैंने बहुत guruji guruji किया और मेरा भाई ना हंस के ना आ, आ, बच्चों को कहता है कि चलो आइसक्रीम खाने के चलो, अब तो बुआ है ना बोलेगी guruji guruji, तो अब चलो। तो वो मेरे पे हंसने लग गए कि इतना guruji guruji करते हैं। तो मैंने ये बात ना वहां पे बोली जहाँ गाड़ी पार्क की, तो मैंने कहा मैं ना guruji guruji ना कम किया करूंगी, कुछ और कर लिया करेंगे, न्यूज देख लूंगी, कुछ और करूंगी। तो ये कह के हम छाया में वहाँ लोधी गार्डन बैठ गए चुपचाप से। जब हम वहां बैठे थोड़ी देर में वहां पे आवाजें गूंजने लगी, guruji guruji guruji. मैं और मेरे हस्बैंड थे, हमने कहा ये guruji guruji आवाजें कहाँ से गूंज रही है। तो हम उठे और हम ढूंढने लग गए guruji guruji कहाँ से ढूंढ रही है, वो हो रही है। तो सारी साइड देखा, तो थोड़ी देर हम आगे गए तो कुछ लोग संगत, मतलब उस टाइम इतने सत्संग नहीं होते थे, 2010 की बात होगी, कोई इतनी दिल्ली में भी नहीं होते थे और इतना कोई नहीं थी संगत। तीन तीन लोग आए हुए थे और टोकरे में बहुत सारा समोसे और कोल्ड ड्रिंक और पता नहीं क्या क्या, मुझे अब याद नहीं है, बहुत सारा खाने पीने के सामान लेके सिर्फ तीन तीन लोग थे। वो guruji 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 कर रहे थे और मैं भी वहीं बैठ गई। और जब और उन उनके साथ बैठ के समोसे वो सब कुछ रसगुल्ले भी पता नहीं क्या क्या खाया और guruji guruji मैं भी वहीं करने लग गई। तो पता ही नहीं चला कि बेटे का वो टेस्ट भी हो, हो गया और guruji ने आ, मतलब अपना इतना लंगर भी जैसे भी खिला दिया। और फिर मेरे को याद आया कि मैंने गाड़ी पे बाहर बोला था मैं guruji guruji नहीं करूंगी, अब मैं कुछ और करूंगी। तो मैंने कहा ये देखो guruji ने अपना नाम खुद ही जपवाते हैं, हम्म, जब अपनी कृपा करते हैं आ, मतलब खुद ही जपवाते हैं। तो मैं इस चीज का बहुत guruji का शुक्रिया अदा करती हूँ कि इतने कलयुग में अपना नाम जपवा रहे हैं, हर हाल में अपना दिखाते हैं, अपनी खुशबू दिखाते हैं, कभी अमृत दिखाते हैं। मतलब जो भी है guruji इस जन्म के कर्म कटवा देना, प्यार कर देना, जो भी अपने चरणों में रखना। इतने प्यारे संगत जी, इतने प्यारे guruji मिले हैं, उन कुछ भी हो लाइफ में, कहते हैं ना नानक दुखिया सब संसार, सब कुछ होगा लाइफ में ये चीजें, पर ऐसे प्यार करने वाले से कभी मन में डाउट भी आए ना तो अपने आप को सच में एक थप्पड़ मार लें, लेकिन इस इनसे दूर मत होना। संगत बहुत प्यारे हैं guruji. तो ये प्यार देने के लिए guruji का शुक्रिया। तो ऐसे guruji ने पहले भी बहुत प्यार दिया, जब समाधि ले ली, मैं तब का बताती हूँ। guruji ने 31 मई को समाधि ली, उससे 2-3 दिन ही मुझे पता नहीं क्या होने लग गया था। तो मैंने एक दिन अपने हस्बैंड को भी बोला कि मैंने कहा guruji ना <laughs> कर रहे थे, guruji को कुछ हो रहा है। तो मेरे हस्बैंड मेरे हस्बैंड ने बोला कुछ नहीं हो रहा, इतने अच्छे से तो guruji हैं और पता नहीं तुझे क्या हो रहा है, पता नहीं क्या ऐसा मेरा guruji से क्या कनेक्शन है मुझे नहीं पता, क्या प्यार है पता नहीं, मुझे नहीं पता, मुझे हुआ। तो उसके बाद मैं किसी के घर वैसे ही गई, वो सरदार जी हैं, वो guruji के पास कभी नहीं आते, पर उनके वहाँ इनके मासी हैं मतलब, हम्म, तो उनके घर गई तो मुझे उनके घर ना बड़ी सारी सीढ़ियां थी, तो मैं 2 सीढ़ी लेके आई। आ, मैंने कहा आपके पास बहुत सारी सीढ़ी हैं और मुझे 2-4 सीढ़ी दे दो, आपके यहाँ सारे टाइम वो guruji के शब्द चलते रहते हैं ना, तो गुरुद्वारे वगैरह जाते हैं, तो उनकी बेटी जो है आ, वो सारे वो guru के शब्द गुरबानी वगैरह भी गाती रहती हैं। तो मेरे को अच्छा लगा, 2 सीडी लेके आई। जब मैं घर में लेके आई तो guruji की समाधि लेने से 2-3 दिन पहले की बात है, तो एक शब्द आया, मैं रोई, सब, सारा जग रोया, मेरे guru अमर हो गए। पहले तो मैं गुनगुनाने लग गई, फिर बाद में मैंने कहा मैं ये ऐसे शब्द क्यों सुन, सुन रही हूँ, मैं रोई, सारा जग रोया, मेरे guru अमर रोए। मैंने उस टाइम सीडी होती थी तार वाली, मैंने उठा के तोड़ के फेंक दी, कैसेट होती थी, तोड़ के फेंक दी। मैंने कहा guruji मैं ये नहीं सुनूंगी, आप, आप तो बिल्कुल अच्छे हो, आपको क्या होगा। तो बस ऐसे मतलब guruji ने इंडिकेशन थोड़ा सा आ, मतलब 1-2 दिन पहले ही दे दिया। आ, फिर उसके बाद जब guruji ने समाधि ली, मैं बहुत टूट गई, बहुत टूट गई, क्योंकि guruji से मुझे इतना प्यार हो गया था जो guruji ने ही दिया, और काश वो हमेशा ही रहे। तो अम, इतना प्यार हो गया था, तो मैं बहुत रोई, बहुत रोई। मैंने कहा ये सब क्या हुआ, मैंने वैष्णो देवी छोड़ दिया, मैंने गोल्डन टेम्पल, हर चीज छोड़ दी, तुझे तो रब माना था, तुम तो रब का, तुम तो इंसान निकले। तो मैं इस इसलिए भी टूट गई, मैं अब कहाँ जाऊंगी, मैं तो सब कुछ छोड़ चुकी हूँ। तो मतलब ऐसे रो रही थी, फिर पूरी पूरी रात रोती रहती थी, फिर वो कैसेट सुनती थी। फिर एक मेरे पास एक कैसेट और लेके आई थी, तो वो थी मेरा नानक सबको तारने वाला है, जो सबको तारता वो कैसे ए, कैसे वापस नहीं आएगा। नानकी हमेशा इंतजार करती है, वो सब कहते हैं नानक चला गया चला गया, लेकिन नानकी हमेशा कहती है नहीं वो जरूर आएगा। तो एक दिन ना वो ज- पानी में से जोत आती है और वो नानी की कहती है देखो मेरा नानक आ गया, मेरा नानक आ गया। तो वो पूरी पूरी रात मैं सुनती रहती थी, मेरे guru ने भी सबको तारने वाले हैं, कैसे जा सकते हैं, मेरे guru आएंगे, मेरे guru आएंगे। आप विश्वास करो, वो सुन एक दो दिन तो मैं ये बहुत, पहले तो दिन तो मैं बहुत रोई, इतना रोई कि मेरी मम्मी मेरे घर आ गई कि मेरी बेटी तो कभी इतना रोई नहीं है, ए, क्या हो गया है संभालने के लिए। फिर उसके बाद वो जो मैंने ये सुनती रही, रोती रहती थी, सुनती रहती थी। तो सेकेंड जून की बात है, एक यश अंकल है, हैं, वो भाग के मेरे घर आए, उनकी गाड़ी में guruji आके बैठ गए और कह रहे थे तुमने क्या सोचा है कि मैं चला गया हूँ? तो आ, वो भाग भाग के आए, देखो आंटी मेरे को विश्वास नहीं हो रहा था, मैंने तो पहले सोचा कोई भूत वूत है, ये मेरे को लोग पागल कहेंगे, आपको, आप तो guruji को मानती हो, और ये देखो ये guruji आके गाड़ी में बैठ गए थे और हमने आवाज टेप की। वो मैंने, अ, मैंने चार पांच, आठ दस संगत ने वो आवाज सुनी, पुष्करना आंटी, मैंने, मैंने सबको बोला जल्दी से आ जाओ, guruji आ गए हैं, guruji की आवाज आ गई है। हम्म, फिर हमने समोसे खाए, हमने जलेबी खाई, कहा हम इतना रो रहे थे, खाना ही नहीं खा रहे थे। तो guruji ने मतलब ये दिखाया कि वो कहीं नहीं गया है। तो वो हमेशा guruji ने कहा लव my soul, मेरी सोल से प्यार करो, मेरे शरीर से प्यार नहीं करो। तो मतलब guruji ने ये बहुत दिखाया। और उसके बाद भी मतलब आज भी guruji यही दिखाते हैं वो कि वो कहीं नहीं गए, वही, वही सब है। तो एक और 26 मई का बताती हूँ, जब guruji ने अभी समाधि नहीं ली, जो मैं guruji को कभी नहीं कह सकी, अब मैं कहना चाहती हूँ। मैं, मैं हमेशा कहती थी guruji मिले, मिलते मिले थे ना, मैं कहती थी guruji एक दिन पूरी दुनिया को बताऊंगी, सबके सामने कहूंगी जोर से I love you Guruji, I love you Guruji, तो हमेशा कहती थी। हाँ, बस घर छोड़ के मंदिर मंदिर घर, बच्चों का कुछ होश ही नहीं रहता था, यही लगा रहता था। तो 26 मई की बात है, मुझे नहीं पता था फिजिकल रूप में मेरी guruji की लास्ट मुलाकात वही होगी। 2007 की बात है। उस दिन मैं यही कह रही, ऊपर बैठे एम्पायर स्टेट में ये बात कर रही थी, मैं मन में ही कह रही थी, मैंने कहा guruji मुझे आपसे बहुत प्यार हो गया है, मुझे ना घर की चिंता है ना बाहर की चिंता है, बस ऐ-, ऐसे मन करता है आपसे ही प्यार करूं, क्या मेरे लिए ठीक है? तो ऐसे मैं सोच रही थी मैं गृहस्थी छोड़ के ये सब कर रही हूँ, क्या मेरे लिए ठीक है? तो हालांकि घर के सब काम करके जाती थी, सब काम होते भी थे, वो भगवान की ब्लेसिंग थी, पर फिर भी एक आता था कि मैं इतना टाइम, ये तो कभी मैंने सोचा ही नहीं मेरे सारे घर के काम हो रहे हैं, पर फिर भी यही लगता था कि क्या मैं ठीक कर रही हूँ, कहीं मैं पागल मतलब वो तो नहीं होगी, उम, पागल तो नहीं होगी। जब देखो guruji guruji और उनके, उनको देखने का मन करता है, उनको कभी मन करता है, हम सोसाइटी में बैठे रहते थे, आज guruji ने कौन सी ड्रेस पहनी, आज guruji ने कौन सा चोला पहना, तो बस यही देखने का मन करता है। तो ऐसे मेरे मन में एम्पायर स्टेट में चल रहा था। ऊपर जब मैं बैठी, तो जब मैं guruji, अ, फिर मैं आज्ञा लेने गई, तो वो guruji को तो सब पता था कि मैं शरी-, फिजिकल फॉर्म में जा रहा हूँ, हमें नहीं पता था। जब मैं guruji के पास आगे लेने गई, ऐसा कभी नहीं होता, तो आगे लेने सारे जाते थे और guruji ऐसे हाथ से इशारा करते थे, जाओ जाओ जाओ, मतलब जल्दी जल्दी इशारा करते थे। उस दिन आगे लेने गई तो सिंगला अंकल ने बोला आज एक कुड़ी जाएगी मत्था टेकन, और जब तक, जब तक वो नहीं आएगी तो दूजा कोई नहीं जाएगा। तो जब मैं, अ, guruji के पास गई, guruji ने बोला ही नहीं जाओ, और guruji के पास मैं तो बैठ गई। फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ, बिल्कुल guruji के पास बैठ गई और पीछे से कोई आज्ञा लेने नहीं आया, मैं गई नहीं, तो क्योंकि guruji ने मुझे घर जाने की आज्ञा ही नहीं दी।
तो मेरे मन में वही सब कुछ चल रहा था कि मैं बोलूं guruji आपसे प्यार हो गया है, तो मैं क्या सही कर रही हूँ या गलत कर रही हूँ, मेरा मन करता है जब देखूं आपके पास आऊं, आपको देखती रहूं। तो मेरे मन में ये सब कुछ चल रहा था। तो वो गुरु जो मेरे ऊपर मन में चल रहा था एम्पायर स्टेट में, guruji ने अपने पास बिठा के वो सब कुछ फिर रिपीट करवाया। मतलब मैं मन में कर रही थी तो थोड़ा सा मेरे मन से मुंह से निकल गया, क्या guruji ठीक कर रही हूँ? तो guruji ऐसे बैठे थे, मुंह ऐसे थोड़ा सा टेढ़ा करके स्माइल की, बड़ी तेज हंसे और हम दोनों की आइस से आइस मिली। मुझे भी बड़ी देर हंसी आई कि ऐसे guruji ने बोला मुझे सब पता है, और मैं मैं भी बड़ी तेज हंसी। तो मैं भाग के एम्पायर स्टेट से भागी बाहर। फिर वो गाना गाने लगी, हंस के गुरा ने जद मेरे वल वेखिया, तन मन मेरा ठरिया वे, मैनू नशा प्यार दा चढ़िया वे। तो फिर रात को मैंने अपने अंकल को आ, सोने ही नहीं दिया। मैंने कहा आज guruji ने ऐसे किया, आज guruji ने अपने पास बिठाया और guruji ने मुझे एक्सेप्ट कर लिया। तो ऐसे guruji ने मतलब बहुत प्यार दिया। अ, और और 2008 की और बात बताती हूँ। फिर ऐसे मतलब कभी सोचते थे जाए नहीं जाए, तो हमेशा फिर ऐसे guruji के पास जाने लगे। एक बार 2007 में हम guruji के मंदिर में होली खेले थे और guruji ने के पास भी गए थे। तो guruji ने वो गाना भी सुना था, आ, एक दिन शिव भोले भंडारी बन के ब्रिज की नारी गोकुल में आ गया। तो पांच सात आंटियां थी, सबको यही बोला guruji ने, ऐश करो आंटियां, ऐश करो, सारी आंटियां ऐश करो। तो ऐसे हुआ। तो हमें ये लगा कि अब 2008 आ गया, guruji ने समाधि ले ली, समाधि ले ली। तो हम फिर वही चले गए कि guruji के bademandir जाते हैं। तो जैसे हर हमेशा जाते थे, तो अब तो guruji ये दिखाने लग गए थे हमेशा खुशबू, कभी अमृत, कि मतलब सब कुछ यही है और मैं कहीं नहीं गया। तो हम सुबह सुबह ना guruji के मंदिर हम पांच सात संगत, सदा सदा मासूम ठाकुर थी, यश थे और तीन चार संगत और थी। 2008 की बात है, हम चले गए। हम वहां गए और वहां पे मालिक काका थे, जो भी मालिक काका थे। तो हम वहां पे गए तो हमें देखा मंदिर में कोई नहीं है, एकदम सुनसान पड़ा है, खाली पड़ा है। तो मुझे बहुत उदासी हुई कि मैंने कहा guruji तो कहीं नहीं गए, मंदिर तो एकदम खाली पड़ा है, कोई भी नहीं है, कोई प्रसाद देने वाला नहीं है, कोई कुछ नहीं है। तो हम क्या थे, मैं थी, सदा थी और एक दो संगत के और थे, हम पीछे किचन में चले गए। हमें नहीं पता था कि इतना भी नहीं पता था कि तवी उल्टी क्या होती है सीधी क्या होती है, क्योंकि इतनी बड़ी तवी देखी नहीं थी। हमने कहा नहीं आ, हम ना लोग लंगर कर बनाते हैं सबके लिए, क्यों, और सबको फोन करेंगे आज होली है, सब bademandir आके होली मनाओ, क्यों मंदिर ऐसे उदास पड़ा हुआ है। तो हमने जैसे कैसे कोशिश करके हम पांच सात संगत ने आ, bademandir में ऐसे कोशिश की लंगर बनाने की, खीर बनाई, लंगर बनाया, और बहुत इतना ज्यादा नहीं बनाया था क्योंकि हमें एक तो इतना ज्यादा बनाने की प्रैक्टिस नहीं थी, दूसरा ये था कि इतनी संगत आएगी ही नहीं।
कितनी आ जाएगी संगत, पचास सौ आ जाएगी, डेढ़ सौ आ जाएगी अगर फोन करेंगे। तो हम लोग ऐसे बना बना लिया। तो हमने शा, शाम को देखा आ, संगत तो बहुत आने लगी, तो सिक्स हंड्रेड संगत होगी। सदा वगैरह ने बोला मधु संगत तो बहुत आ रही है, हमने तो चपातियां बड़ी कम बनाई हैं और लंगर भी बड़ा कम बनाया है, खीर भी कम बनाई है, तो अब कैसे होएगा। तो वो जाके सदा ने सारी चपातियों चप्पलों के जोड़े गिने कि सिक्स हंड्रेड चप्पल है और कुछ लोगों ने अपनी गाड़ी में भी रखी होंगी और अभी संगत और आ रही है, तो अब क्या करें। तो मैंने कहा हमारे में तो इतनी हिम्मत नहीं है कि इतनी जल्दी दोबारा से लंगर बना लें, सुबह तो इतनी मुश्किल से बनाया जैसे कैसे कैसे करके, तो अब क्या करें। हमारे मन में ये चल रहा था बाहर से ले आए, कैसे करें, तो ऐसे चल रहा था हम बाहर से लंगर मंगा लेंगे, बस ऐसे चल रहा था। और वही है guruji की ब्लेसिंग, और guruji कहते हैं लंगर को देखो नहीं, श्रद्धा से बनाओ, तो वही हो रहा था। तो इतने में हमने तो ऐसे किया, हमने कहा हम तो खीर ना फिंगर से चख लेते हैं, हमारे हिस्से में तो आएगी नहीं, और सबको जैसे थोड़ी थोड़ी करके जैसे भी है पूरी करो। आप मानेंगे तो 2008 की बात है, होली वाले दिन की बात है। उस दिन वो लंगर सारा, चपातियां तो इतनी बनी ही नहीं थी, लंगर सारा 600 से ऊपर थी, चप्पलें गिनी थी, और लंगर सारा बढ़ गया। और खीर खीर तो इतना था ही नहीं, एक ड्रम खाली भी हो गया था, दोबारा भर गया। और हम सबने देखा वो। और उसके बाद जो है हम जब लंगर करने लगे सब आ, सेवादार जो भी जो भी मतलब थोड़े से लोग बच गए थे बीस पच्चीस, तो चारों प्लेटों में सिर्फ खीर ही खीर थी, और इतनी खीर हुई कि हमें पैक करके घर भी लेके जानी पड़ी। तो guruji ने मतलब इतना ज्यादा वो किया, मतलब वो किया। फिर उसके बाद हम जब साढ़े ग्यारह या बारह बजे का टाइम होगा, मंदिर में बंद करके हम लोग घर जाने लगे। तो पहले तो जैसे जोशी आंटी या फिर सिंगला अंकल सेवादार होते थे, है ना, उस दिन कोई सेवादार पुराने वाला कोई भी नहीं था। तो हम जैसे ही बंद करके दरवाजा जाने लगे, डोर जाने लगे, तो पूरा मंदिर गुलाब की खुशबू से भर गया। पहले मुझे एक बार फिर थोड़ा सा डाउट होता था कि शायद सिंगला अंकल ने कोई स्प्रे किया होगा या शायद जोशी जो भी सेवादार है वो करते होंगे, लेकिन उनमें से तो उस दिन कोई सेवादार ही नहीं था। हम तो सारे अननोन मतलब नए थे और कभी ये देखा ही नहीं था, और पूरे मंदिर की किचन भी हमने खुद ही वो की थी, तो कोई तो मुझे मतलब वो guruji ने ऐसा दिखाया, मतलब बहुत नजारे दिखाए। तो ये मतलब guruji ने अपना ये दिखाया कि कभी भी अपना हाथ छोड़ा नहीं है, तो हमेशा अपना प्यार देते रहे।
और ये दिखाते रहे कि वो हर हाल में है। तो और बताती हूँ, और ऐसे ना समाधि वाले दिन मैं हमेशा guruji के उदास रहती थी। और मैं सारी संगत को कहूँगी guruji से सिर्फ प्यार करना, उनको श्रद्धा के फूल देना, कभी उदास मत होना, आ, मतलब यही करना जो भी है। तो हमेशा मैं हर, हर समाधि वाले दिन रोती थी कि guruji आपने समाधि ले ली, ये ले लिया, क्योंकि एक फिजिकल फॉर्म में उनसे देखने का तो मन करता ही था ना। तो guruji ने तो ये हमेशा यही समझाया है कि मैं आज भी हूँ, लेकिन फिर भी वही मन करता था कि वही उनका चेहरा आए सामने। तो हर साल रोती थी। तो एक साल की बात है, मैंने कहा guruji इस बारी जो भी हो जाए ना मैं नहीं रोऊँगी और तेरे मंदिर डुगरी में सुंदर कपड़े पहन के आऊँगी। मैं हर साल कैसे क्यों रोती हूँ, अच्छे से तैयार होके सुंदर कपड़े पहन के आऊँगी। तो ये चल रहा था। तो अब हर साल तो हम डुगरी जाते नहीं थे, पर वैसे लग रहा था कि मैं तैयार होके आऊँगी। तो एग्जैक्ट जैसे थर्टी फर्स्ट वो थी, तो मैंने एक संगत में कुकी आंटी है, थर्टीएथ को फोन किया, आंटी आ, आप बड़े वो डुगरी जा रहे हो ना, तो मेरे घर में से तो कोई नहीं जा रहा, आप मुझे ले लोगे? तो आंटी ने बोला, आ, कुकी आंटी ने मुझे बोला नहीं मेरा बेटा तो वो नारंग अंकल के बेटे अमित है या क्या है उसके साथ जा रहा है, और मधु मेरे, मेरी भी, मेरे को तो इतनी लंबी ड्राइव कर नहीं पाऊँगी और मुझे कोई ड्राइवर भी नहीं मिल रहा, तो मैं नहीं जा रही। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, आ, कोई बात नहीं, नहीं जा रहे। जय गुरु जी, क्या अब क्लियर आ रही है आवाज? अंकल क्लियर आ रही है आवाज?
हाँ जी आंटी।
अंकल? अच्छा अच्छा, हाँ। फिर उसके बाद मतलब आ, फिर मेरे अ, अंकल को इतने में अ, मतलब उस टाइम मेरा हाथ भी थोड़ा सा टाइट चल रहा था क्योंकि बच्चे वगैरह बाहर स्टडी करते थे जब मेरे डुगरी का था। तो इतने में मैं फिर थोड़ा सा मैंने कहा guruji मैंने तो सोचा था खूब तैयार होके आऊँगी और अच्छे से सूट पहन के आऊँगी। इतने में मेरे अंकल आए और बोलने लगे मुझे फिफ्टी थाउजेंड ना कोई मतलब आके दे गया, और मैं फटाफट मार्केट भागी और सूट लेके आई, और सूट लेके आई। मैंने कहा चलो guruji के, अ, वहाँ जाते हैं। और राजीव अंकल का उस टाइम फोन आया कि हॉस्पिटल का इनोग्रेशन है और आंटी आप बहुत हॉस्पिटल हॉस्पिटल करते रहते थे, आ जाओ। फिर इतने में कुकी आंटी का भी फोन आ गया कि मेरे बेटे का उस उनके साथ कैंसिल हो गया और हम अपनी गाड़ी में जा रहे हैं, आ जाओ। तो guruji ने मतलब इधर पैसे भी भिजवा दिए फिफ्टी थाउजेंड। तो मतलब guruji ने बिल्कुल भी उदास नहीं होने दिया। तो मतलब ऐसा लगता है जब वही गाना याद आता है, जब भी ये मन उदास ही होता है, जाने कौन आस पास होता है।
तो इस तरह अंकल बहुत बहुत मतलब हर चीज में मतलब guruji ने हमेशा यही दिखाया कि हमें कभी भी वो कहीं नहीं है, वो हमेशा अंग संग है। बहुत प्यार दिया हमेशा, जब भी किसी चीज की वो हुई। एक दिन का और बताती हूँ, मतलब याद आता है तो मतलब कभी कभी तो मतलब कुछ भी होता है तो इतनी खुशी, वो सारी बातें खुशी हो, बड़ी वही कहते हैं ना, जिसने रसगुल्ला खाया उसी को इसका टेस्ट पता होगा, तो वो सारी याद आती हैं। एक दिन की और बात बताती हूँ। मैं guruji ने, हाँ, guruji ने जब समाधि ली तो वहां पर वो चालीस दिन सुखमनी का सुखमनी का वो पाठ चढ़ा चला था। तो हम फोर्टी डेज रोज guruji के bademandir जाते थे। तो थर्टी फर्स्ट मई को guruji ने समाधि ली, तो रेगुलर bademandir जाते रहते थे, वो पाठ चलता रहता था, हम जाते थे। तो नाइन जुलाई की बात है, और फिर फिर उसके बाद वो पाठ खत्म हो गया तो guruji का बर्थडे आ गया। फिर मैं हम मंदिर जाते रहे, तो ऐसे रेगुलर चलता रहा। तो मेरे बेटे को एक प्रोजेक्ट मिला था, वो उसको प्रोजेक्ट करना था, तो मैं guruji के मंदिर रोज जाती थी, तो मैं प्रोजेक्ट करवा नहीं पाई। तो मैंने कहा guruji अब तो मुझे डांट पड़ेगी, और नौ जुलाई को बच्चों का स्कूल खुलना था, फिर guruji का बर्थडे आ गया। तो मैंने कहा guruji अब तो डांट पड़ेगी कि तुम्हारे पास पूरी छुट्टी में इतना सा भी टाइम नहीं मिला था कि वो प्रोजेक्ट कर सकें। तो ऐसे मैं सोच ही रही थी और मैं क्या करूं, तो इतने में एक बच्चा आया और उसने बोला आंटी अर्पित है, वो लड़का कभी हमारे घर नहीं आया था पर उस दिन आया। मैंने कहा हाँ। तो उसने बोला, मैंने कहा बेटे वो तुमने प्रोमित नाम था, मैंने कहा तुमने वो प्रोजेक्ट कर लिया? कहते हाँ। मैंने कहा जल्दी से ले आओ, मैं उसकी आ, आ, उसको देखना है। तो वो पहले तो दिखा नहीं रहा था क्योंकि उसका मार्क्स का था, मैंने पर ले लिया, मैंने ले लिया। और मंडे का मुझे पता है दिन था, और मैं फटाफट उसकी फोटो कॉपी करवाने चली गई। फोटो कॉपी करवाने चली गई तो मेरे को याद आया, मैंने कहा guruji कहते थे चोरी चुगली चालाकी चापलूसी चर्चा वाले वर्ड नहीं करने। तो मैंने कहा guruji मैं तो चालाकी कर रही हूँ। मैं guruji से मन ही मन बात कर रही थी। <laughs> मैंने कहा guruji आपने तो बोला था चालाकी नहीं करनी, मैं तो चालाकी कर रही हूँ। तो ऐसे मैं थोड़ा सा मंडे का दिन ना, इस टाइम मैं मंदिर होती और मैं रोने लग गई एकदम से कि मैं वो मेरे घर लेके आया और मैं फटाफट फोटो कॉपी करवा रही हूँ। हाँ, तो ऐसे मन में चल रहा था। इतने में इतने में वो फोटो कॉपी करवा रहा था, उसने एक पेपर मुझे साइड में जाके रोने लगी जैसे ही, उसने एक पेपर आके मुझे दिया और बोलता है ये पढ़ लो और इसके लिए तुम कॉपी क्या करवा रहे हो, सिक्सटी पेज के आसपास थे वो तो कर दिया, उसमें लिखा हुआ था ब्लेस दिस प्लेस. तो मेरे एकदम आंखों में से आंसू रुक गए। तो guruji ने कैसे मतलब वो दिखा दिया कि मैंने ही भेजा था और मैंने ही ब्लेस किया है। तो guruji ने मुझे उस चीज में मतलब मुझे ये लगता है कि guruji ने माफ कर दिया। तो अब बाकी नहीं किया तो guruji कर देना। तो ऐसे guruji ने बहुत प्यार दिया अंकल। इसके साथ ही अंकल अब बस और सुनाऊं अंकल? जय गुरु।
जी आंटी।
हाँ हाँ, इसी के साथ फिर अब मैं खत्म करती हूँ guruji का सत्संग। सत्संग।
जी आंटी, जैसी जैसी आपकी इच्छा।
अच्छा अच्छा, चलो जय guruji की।
जय guruji आंटी, बहुत बहुत शुक्राना gurujimaharaj का सत्संग सुनाने का, और आपका भी बहुत बहुत thanks, आप आए और इतने प्यारे सत्संग आपने हम सबके साथ शेयर किया aunty, thank you very much.
जय guruji. हाँ, अंकल आपको भी बहुत बहुत thanks, और guruji का तो thanks है ही है <laughs> कि ये दिया। इसका भी मैं आपको एक और सत्संग सुना देती हूँ।
जी आंटी।
सत्संग अंकल, guruji के वही है ना, मुझे नहीं पता, अब मैं तो कहती हूँ अब संगत इतनी बढ़ती जा रही है, जो भी संगत सेवादार हो वही मैं उन्हीं की आज्ञा मानने। पहले तो यही लगता था कि सिंगला अंकल की, अब तो बहुत चेंज भी होता जा रहा है ना, जैसे तो कोविड टाइम आ गया था, सत्संग बंद हो गए थे अंकल, है ना, और ये Zoom पे चालू हो गए थे सत्संग, तो वैसे बिल्कुल बंद हो गए थे। मेरे को फिर भी ये लगता था कि guruji भगवान है, तो हम ये क्यों कोविड के उसमें पड़े हुए हैं, तो हमें सत्संग होने चाहिए। मे-, मेरे को ये लग, ये लगा, तो मतलब मैं Zoom पे इतने सत्संग, अ, ना के बराबर सुनती थी, मतलब बोलते भी थे तो मैंने मेरे एक दो एक बारी मुझे नारायण अंकल ने लिंक भेजा था ये सत्संग का, तो मैंने एक बारी सुना, मैंने कहा नहीं नहीं guruji आप तो मीडिया से दूर रहते थे, तो बड़े सारे ऐसे क्वेश्चन थे, guruji आप मो-, मोबाइल से भी दूर रखते थे, अब मैं क्या ठीक कर रही हूँ गलत कर रही हूँ, तो ऐसे बहुत चीजें मतलब अपने आप को मैंने कहा मुझे guruji अब तो इतना चेंज होता जा रहा है, तो एक दिन मैं मतलब बिल्कुल अकेली पड़ गई अंकल इन सबसे, क्योंकि कोविड टाइम था, संगत से भी दूर हो गए, और कुछ वैसे ही मेरे इधर उधर बहुत लाइफ से, गुड़गांव से मैं पुणे कभी कनाडा आ रही थी, सबसे दूर हो गई, और Zoom पे भी नहीं सुन रही थी, और यही बस guruji को यही कह रही थी guruji मुझे तो वही सब अच्छा लगता था, ये तो बहुत चेंज हो रहा है। तो एक दिन मैंने 12 जनवरी की बात है अंकल, तो एक दिन मैं बहुत रोई, बहुत रोई, और मैंने कहा guruji आज मेरा सत्संग सुनने का करने का बहुत मन कर रहा है, मैं आपके लिए बहुत उदास हूँ। तो रात को डेढ़ दो बजे मैं बहुत रोती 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 उम, अपने अंकल को अपने पास बिठा लिया। मैंने कहा आज मेरे पास बैठो, चलो हम दोनों ही सत्संग कर लेते हैं, क्योंकि मेरे को लगता है कि मीडिया में मैं करूं नहीं करूं, अ, पर मैं अब करूंगी। ऐसे मेरा मन किया कि मैं करूंगी, किसी को सत्संग भेजूं या करूं, guruji इतना कुछ तो करते हैं। तो रोते रोते अपने अंकल को सत्संग सुनाए और 3-4 बजे मैं सो, सो गई, उदास ये वो। सुबह उठी, मेरे अंकल ने बोला हैप्पी लोई। मैंने कहा आज लोई है, मुझे तो कुछ होश ही नहीं है, मतलब कि मतलब guruji के यहाँ इतनी अच्छी लोई मनाते थे, सब कुछ था, मैं तो सबसे दूर हो गई, Zoom किसी पे सुनती नहीं हूँ और सत्संग में जाती नहीं हूँ, लोई का भी नहीं पता। तो इतने में अंकल मैंने अपना नंबर रियली में guruji ये सो-, मतलब ये न-, मना करते थे भी ज्यादा ही आपस में किसी से मतलब मत करो फोन पे बातें ये वो, तो मैंने अपना नंबर मंदिर में भी किसी को ना के बराबर नहीं दिया हुआ।
मतलब ये चीज। तो इतने में आपके मंदिर से, bademandir से पता नहीं आपका ही फोन आया, तेरह जनवरी की बात है एग्जैक्ट, आज से दो साल पहले आपका फोन आया या किसी और का था, विक्रम या दूसरे थे, ये मुझे नहीं पता, कि बोला आंटी आज आप पंद्रह को किया था, परसों आपने हैप्पी लोहड़ी और परसों आपने सत्संग करना है। आ, तो मुझे, मैंने कहा guruji ने एकदम से फिर मतलब जैसे रोई ना, तो guruji ने कहा आप सत्संग कर दूं। <laughs> तो ऐसे guruji ने हर चीज में सुना है, मतलब कभी भी उदास नहीं रहने दिया। और अभी एक और बताती हूँ, अभी अभी क्या हुआ, कुछ टाइम पहले हम लोग, पहले मैं गुड़गांव में थी, फिर कनाडा में थी, फिर हम पुणे में आ गए, तो नई नई जगह में आई, तो मैं फोन नंबर ना ज्यादा किसी से शेयर करती हूँ ना किसी को देती हूँ, तो बहुत कम ऐसा होता है। तो अभी मुझे फिर पता चला पुणे में ना एक जगह कहीं पे सत्संग होता है, आ, वो किसी मुझे गाड़ी के पीछे guruji लिखा होता है ना, तो वो मिले और उन्होंने मुझे ग्रुप ज्वाइन करवा दिया। मैं ग्रुप भी कोई ज्वाइन नहीं किए हुए थे, तो उन्होंने मुझे पुणे वाले ग्रुप में ज्वाइन करवा दिया। तो वहाँ एक आंटी ने बड़ा अच्छा, आ, लाली आंटी है, वो काफी अच्छा guruji का मंदिर बनाया हुआ है, पर मुझे नहीं पता था। तो उसमें ये लिखा हुआ था guruji का सत्संग है। तो ए, एक दिन पहले मैं रात को फिर बड़ा रोई थी, मैंने कहा बड़े टाइम हो गया, मैंने आ, सत्संग में ही नहीं गई guruji. तो मेरे हस्बैंड मेरे हस्बैंड ने बोला कि तू Zoom पे सुन ले, यूट्यूब पे सुन ले। मैंने कहा वो तो मैंने बहुत सुन लिए, बहुत कर लिए, मैंने हलवा नहीं खाया। तो रो, रा, रोने लगी। मैंने कहा मैंने कहा हलवा नहीं खाया। तो मेरे हस्बैंड कहने लगे हलवा तू घर पे बना ले। मैंने कहा हर चीज घर पे नहीं होती ना, मुझे संगत के साथ खाना है। तो ऐसे रोते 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 पूरी रात घर में घूमते रोते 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 सो गई कि मुझे तो guruji के मंदिर जा, guruji के सत्संग में जाना है, मुझे तो प्रसाद खाना है, संगत के साथ बैठना है। सो गई। इतने में मैंने वो जो आंटी ने मुझे ग्रुप ज्वाइन किया था ना, उन्होंने मैसेज किया, आ, वो यहाँ पे वड़गांव शेरी में लाली आंटी के यहाँ सत्संग है, चले जाओ। मुझे नहीं पता था कौन है, या उन्होंने घर में मंदिर भी बनाया हुआ है इतना सुंदर, मुझे कुछ नहीं पता था एबीसी। तो बस मैं सत्संग सुन के चली गई और मुझे ये भी नहीं पता था पुणे से वो कितनी दूर है। जब मैं जाने लगी तो मैंने अपने अंकल को बोला मुझे कैब कर दो। आप मानेंगे जब हम नीचे उतरने लगे पूरी, और मैं guruji को ऐसे कहती हूँ guruji मेरे साथ चलना, तो पूरी सोसाइटी में हलवे प्रसाद की खुशबू पूरी लिफ्ट में, सोसाइटी में पूरा भर गया। जैसे मेरा मन कर रहा था ना हलवा प्रसाद खाना है, तो मेरे अंकल भी साथ में थे, कहने लगे अरे ये तो मतलब नीचे कैब तक छोड़ने गए थे, वहां तक नहीं गए थे। तो ये कहने लगे ये तो हलवे प्रसाद की खुशबू आ रही है, हमारी सोसाइटी में कभी नहीं आई। चलो ठीक है, हम चले गए। उसके बाद मैं कैब में बैठ गई। जब मैं गई तो मैंने सोचा हमारे घर से वो आंटी का घर बहुत दूर है, मैंने मुझे ये लगा वड़गांव शेरी बहुत दूर है। मैं बड़े आराम से बैठी हुई थी। जब उनका घर आने वाला था, मुझे गुलाब का इतनी तेज झोंका जूम आया, जैसे किसी ने मतलब झोंके से फूलों से ना मेरे को उठा दिया हो। मैंने एकदम ऑटो वाले से बोला, मैंने कहा भैया आ गया क्या? तो उसने बोला बस पांच मीटर, पांच सौ मीटर दूर पे है। और फिर मैंने कहा अच्छा अच्छा, शायद उन्होंने बहुत सारे रोज लगाए होंगे, सजाए होंगे गली में या बाहर। लेकिन मैं उनके घर गई तो बिल्कुल सिंपल और बड़ा सुंदर मंदिर था, लेकिन बाहर कोई भी रोज नहीं था और ये 500 मीटर दूर। तो मैं, मेरे को आज भी वो guruji का प्यार याद आता है। मैंने कहा guruji आप, मैं आपके प्यार के लिए रोई, आपने कैसे मुझे ऑटो में वो अपनी फ्रेग्रेंस या झोंका दिया, सोसाइटी में कैसे हलवे प्रसाद की खुशबू दी। guruji वो पर, वो प्यार देने के लिए कहने को बहुत छोटी बात है, लेकिन सच में बहुत बड़ी बात है। एक भगवान का आना, वो खुशबू का देना, मैं उस प्यार के लिए guruji का बहुत धन्यवाद कहती हूँ। और अंकल इसी के साथ ही आज्ञा लेती हूँ हम्म, guruji से। जय guruji की।